याद रखिये, मान लो घर में अगर लच्मी नहीं आ रही किसी कारणवश, कोई कार येसा हो गया हो कि आप बहुत मेहनत कर रहे हो, सफलता नहीं मिल रही हो, लच्मी प्रवेश नहीं कर रही हो, तो महराज, बेल का जो फल होता है, उस फल के अंदर का जो गुर्दा होता है, बेल के फल का अंदर का जो भाग होता है गुर्दा, उसको लेकर घर पर आओ और सुखा लो, सुखाने के बाद उसको जलाओ, जलाकर उसकी भस्म तैयार कर उस भस्म को अच्छा बढ़िया पीस लो पीस कर कपड़े से चान लो महराज उसको चान कर जब आप शंकर भगवान का पूजद करने के लिए शिव मंदिर में जाएं महराज किसी भी पाँच प्रदोष या पाँच सुमबा या सुमबार की अश्टमी पढ़ जाए उस दिन थोड़ी सी भस्म लेकर जब जाएं घर से उसमें से थोड़ी सी भस्म बेलपत्री के पेड़ के नीचे शिरी कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर चड़ा दे क्या नाम लेना है कुंद कैश्वर उसी में से थोड़ी सी भस्म जो बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे आपने चड़ाई या बेलपत्री के ब्रक्ष की जड़ में चड़ाई उसको लेकर आउ और वही ब्रक्ष माता पारवती का नाम लेकर भगवान शंकर के उपर चड़ा दो और अपनी मनों कामना करकर एक लोटा पानी श्यूपर समर्पित कर दो चुटकी भर बस ज्यादा नहीं मात्र चुटकी भर पाँच प्रदोश भी पूरे नहीं हो गए और बाबा चाहेगा कि आपका जो लच्छमी रुकी हुई है या वेपार नहीं चल रहा या कारे नहीं हो रहा तो बाबा उसको एक प्रदोश दो प्रदोश करोगे तीसरे प्रदोश में तो बाबा धक्का लगा ही देगा कैसे ही लगाए